सो हेलो एवरीवन, मेरा नाम प्रिंस है और मेरे चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम मोस्ट पॉपुलर ब्रांड का रिव्यू करेंगे जिसका नेम है एफ ट्वेंटी टू टॉनिक। दोस्तों एफ ट्वेंटी टू टॉनिक बहुत ही पुराना ब्रांड है और इसका यूज आज भी बहुत ज़ोर शोर से महिलाएं करती हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि एफ ट्वेंटी टू सिरप का यूज़ क्या होता है, इसका डोज क्या होता है और इसके साइड इफ़ेक्ट क्या होते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले बताना चाहूँगा कि इस टॉनिक का यूज़ सिर्फ और सिर्फ महिलाएं करती हैं, इसका यूज़ पुरुष ना करें। सो दोस्तों एफ ट्वेंटी टू टॉनिक के यूज़ की बात की जाए तो इसका सबसे ज़्यादा यूज़ जो है वो महिलाओं में लिकोरिया के दौरान करवाया जाता है। जैसे कि महिलाओं को वाइट डिस्चार्जेस जाते हैं या फिर लाल कलर का डिस्चार्जेस जाता रहता है, तो ऐसी कंडीशन में इस टॉनिक का यूज़ सबसे ज़्यादा करवाया जाता है। और इसके साथ साथ महिलाओं को यदि बांझपन वाली प्रॉब्लम होती है तो ऐसी कंडीशन में भी इसका यूज करवाया जाता है। और इसके साथ साथ महिलाओं में जैसे कि उनको पेड़ों में दर्द बना रहता है तो ऐसी कंडीशन में भी इसका यूज कर सकती हैं। यदि महिलाओं में हार्मोनल इनबैलेंस के कारण उन्हें समय पर पीरियड्स नहीं आते या फिर पीरियड्स का जो टाइम होता है वो बढ़ जाता है तो ऐसी कंडीशन में भी आप इसका यूज कर सकते हैं। और दोस्तों इसके साथ साथ जैसे कि महिलाओं को भूख नहीं लगती या फिर उन्हें थकान जैसा महसूस होता है, महिलाओं को कमजोरी बनी रहती है, तो ऐसे सिचुएशन में भी आप एफ ट्वेंटी टू टॉनिक का यूज कर सकते हैं। और दोस्तों इसके साथ साथ जैसे कि महिलाओं को कमर दर्द बना रहता है या फिर महिलाओं को जो है वीकनेस बनी रहती है, महिलाओं को जो है धात प्रसूत ऐसे डिसीजेस है, तो ऐसे कंडीशन में भी आप इसका यूज कर सकती हैं। और दोस्तों इसके साथ साथ जैसे कि महिलाओं को वीकनेस के कारण चक्कर आते हैं या फिर महिलाओं को किसी काम पे प्रॉपरली मन नहीं लगता, तो ऐसी कंडीशन में भी आप एफ ट्वेंटी टू टॉनिक का यूज करवा सकते हैं। और इसके साथ साथ जैसे कि महिलाओं को जोड़ों में दर्द, बैक पेन, जॉइंट्स पेन, ये सारे सिचुएशंस है, तो ऐसी कंडीशन में भी आप इसका यूज करवा सकते हैं, जो कि महिलाओं के लिए एक वरदान जैसा होता है। और दोस्तों इसके साथ साथ जैसे कि महिलाओं को शरीर में झुनझुनाहट बनी रहती है, उनके हाथ में, उनके पैर में प्रॉपरली उठने बैठने में झुनझुनाहट जैसा महसूस होता है, तो ऐसी कंडीशन में भी आप इसका यूज कर सकते हैं। और इसका यूज जैसे कि किसी महिलाओं को जो है उनके बॉडी पर रेड ब्लड सेल्स या फिर यूँ कहें कि उनके बॉडी पर आयरन की कमी हो गई है, फॉलिक एसिड की कमी हो गई है, तो ऐसी कंडीशन में भी आप इस टॉनिक का यूज जो है करवा सकते हैं। अतः दोस्तों महिलाओं में जो कॉमन डिसीजेज होते हैं, जो कि मानसिक धर्म के दौरान वीकनेस जैसा आ जाना या फिर उनको जो है बैक पेन, जॉइंट्स पेन, यानी जो कॉमन डिसीजेज होते हैं उनके लिए एफ ट्वेंटी टू टॉनिक जो है बहुत ही एक अच्छा ब्रांड है और इसका यूज जो है महिलाएं काफ़ी लंबे समय से करती आ रही हैं और यह महिलाओं के लिए काफ़ी पॉपुलर ब्रांड बन चुका है। और दोस्तों बताना चाहूँगा कि मैं इस कंपनी का या फिर इस टॉनिक का कोई प्रोडक्शन नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ और सिर्फ इसके यूसेज के बारे में आपको बता रहा हूँ। सो दोस्तों अब बात कर लेते हैं एफ ट्वेंटी टू टॉनिक के डोज के बारे में कि इसका डोज जो है किस प्रकार से लिया जाता है।
दोस्तों इसके डोज की बात की जाए तो इसका डोज 10 एम एल सुबह में और 10 एम एल शाम में लिया जाता है, यानी दो ढक्कन सुबह में और दो ढक्कन शाम में इसका डोसेस लिया जाता है। और दोस्तों इसके साथ साथ इसमें कुछ कैप्सूल्स भी अवेलेबल होती हैं, तो इन कैप्सूल का यूज जो है एक कैप्सूल सुबह में और एक कैप्सूल शाम में लिया जाता है। बात कर लेते हैं दोस्तों इसका साइड इफ़ेक्ट के बारे में कि इसका साइड इफ़ेक्ट क्या होता है। दोस्तों बताना चाहूँगा कि यह एक नेचुरल ब्रांड है और नेचुरल ब्रांड के जो साइड इफ़ेक्ट होते हैं वो एकदम ना के बराबर होते हैं। बट फिर भी यदि आपको इसमें कुछ साइड इफ़ेक्ट होते हैं तो जैसे कि महिलाओं को नोजिया, वोमिटिंग ये हो सकती है, यानी जी जैसा मचलाना ये जैसा हो सकता है। और दोस्तों कुछ महिलाओं में जैसे कि उनके बॉडी पर स्किचिंग महसूस होना या फिर बॉडी पर लाल चकत्ते पड़ जाना, ये इसके साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, बट ऐसे साइड इफ़ेक्ट बहुत ही कम देखने को मिलते हैं। और दोस्तों कुछ लोग यह क्वेश्चन करते हैं क्या सर हम इसका यूज प्रेग्नेंट महिलाओं को करवा सकते हैं, तो दोस्तों बताना चाहूँगा कि प्रेग्नेंट महिलाओं को इसका यूज नहीं करवाया जाता। सो गाइस आशा करता हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। तो फिर मिलता हूँ मैं एक ऐसे यूजफुल वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।